नमस्कार आप सभी छात्र छात्राओं का आज की इस ओनलाइन क्लास में स्वागत है अभिनन्दन है पूर्व की ओनलाइन क्लासेज में हमने जड़त्पिय निर्देश तंत्रों के बारे में अध्यन किया था और जैसा कि पहले माने आपको बताया था दो तरीके के जड़त्पिय निर्देश तंत्र होते हैं एक जड़त्पिय निर्देश तंत्र और दूसरे ऐजड़त्पिय निर्देश तंत्र एजड़क्पिय निर्देश तंत्रों के अध्यान से पोर हमें आभासी या च्छद्म बल शूडो और फिक्टेटियस फॉर्स के बारे में जानकारी होनी चाहिए तो शुरू करते हैं इसी प्रक्रण से कि आवासी या च्छदम बल शूडो और फिक्टिटिएस फॉर्स क्या होते हैं एक्ट्वल में आवासी या च्छदम बल वे बल हैं जो कण पर एक्ट्वल में नहीं लगते हैं बलकि निर्देश तंत्र की त्वरित गती के कारण कण पर लगते हुए प्रतीत होते हैं यदि किसी स्थिर निर्देश तंत्र में एक कण पी स्थित है जिस पर कोई बल नहीं लग रहा है और इस कण P का निर्देश तंतर S में जो त्वरण है वो सुन्य होगा अगर यही इस निर्देश तंतर के साफिक्स कोई अन्य निर्देश तंतर S-A0 त्वरण से त्वरित गती कर रहा हो तो S-Tंतर में कण पर माइनस A0 त्वरण लगता वाप्रतीत होता है अर्थात निर्देश तंतर S-A0 के त्वरित गती के कारण कण P पर माइनस A0 बल लगता हुआ प्रतीत होता है और इस बल को हम आवासी या च्छाद्म बल कहते हैं आता है वे बल जो किशी करण पर वास्तों में कारिय नहीं करता है बलकि निर्देश तंतर की त्वरित गती के कारण करण पर लगता वा प्रतीत होता है उसे आवासी या च्छाद्म बल कहा जाता है ऐसे निर्देश तंतर जिनमें च्छाद्म या आवासी बल कारिय रत होते हैं ऐसे निर्देश तंत्रों को एजड़त्विय निर्देश तंत्र करते हैं और इस परकार के यह जो निर्देश तंत्र हैं एजड़त्विय निर्देश तंत्र इन में जो न्यूटन के प्रथम और दृतिय नियम है यह वैलिड नहीं होती है इनका पालन नहीं होता है F R होगा जिसका किमान M A R के बराबर होगा और S डैस में कंपर S डैस अगर त्वरित गती से गती कर रहा हो तो इस कारण जो कंपर परड़नामी बल होगा वो दोनों बलों का योग होगा जो की एक्ट्टल बल प्लस जो शुडो बल है आवासी बल है उन दोनों के सदिश योग के बराबर होगा जीसे हम लिख सकते हैं force F equals to FR PLUS FA force F کا जो मान है वो M A के बराबर होगा FR force जो है उसका मान M AIR के बराबर होगा और plus A force F A जो है उसका मान माइनस MA0 के बराबर होगा इसलिए M A बराबर M A R माइनस M A जीरो और इसलिए हम कह सकते हैं कि A का जो मान है वो R माइनस A जीरो के बराबर होगा यहाँ पर माइनस एम एजीरो यह आवासी बल है जो कि एम द्रवयमान के कन पर जो त्वरित निर्देश तंत्र है उसकी गती के कारण जो त्वरित निर्देश तंत्र एजीरो त्वरन से त्वरित है उसके कारण कन पर लगता हुआ प्रतीत हो रहा है और इसकी जो दिशा है वो निर्देश तंत्र के त्वरण के विप्टीत होती है आप जो आबासी या फिक्टिटियस फोर्सेज हैं उनके उधाण के लिए हम लिप्ट या रोकेट में जो गती होती है उसको उधाण के तोर पर काम में ले सकते हैं यदि लिप्ट या राकेट एजीरो तुरण से प्रत्वी केसाब एक स्कूर्दादर उपर की और गती कर रही हो तो लिप्ट में बैठे आदमी को अपने भार में ब्रद्धी प्रतीत होती है क्योंकि तुरित निर्देश तंत्र में एक छदम बाद तुरण की दिशा की विप्रीत असारत प्रत्वी की और कारिय करता है इस कारण जो कण है उस पर दो तरिके के फॉर्स कारिय रत होंगे एक एक्ट्वल फॉर्स एम जी जो की नीचे की तरफ होगा और चुंकि लिप्ट है वो एजिरो तुरण से उपर की और गती कर रही है इसलिए इसके विप्रीत दिशा में यानि एम एजिरो फॉर्स है वो प्रत्वी की तरह और लगतावा प्रत्वित होगा कण पर इसलिए टोटल जो फॉर्स है वो एम जी प्लस ऐम एजिरो के बराबर होगा और चुंकि जो एक्ट्वल फॉर्स है वो इसके वस्तिक द review निचे आजिक है इसी प्रकार यदि कण यदि लिप्ट A0 त्वरण से नीचे की और गती कर रही हो तो उस इस्टिति में जो कण है अगेन उस पर दो तरीके के बल लगते विए प्रतीत होंगे एक MG फोर्स नीचे की तरफ और एक माइनस MA0 फोर्स उपर की तरफ और इसलिए जो टोटल फोर्स है वो होगा MG माइनस MA0 और चुंकि जो कुल बल है वो वास्टिक बल या भार MG से कम है MG माइनस MA0 है इसलिए जो कण है उस पर कंबल का अनभूब करेगा इसी प्रकार यदि लिप्ट या राकेट प्रती के और स्वतंत्रता पूर्वक गिर जाए यानि स्वतंत्रता पूर्वक निचे की तरफ आ रही हो तो उस इस्थिति में MG A0 है इसका मान MG के बराबर होगा और इस कारण जो टोटल फोर्स है वो जीरो होगा और इस कारण जो कण है वो भार हिंता की इस्थिति में होगा और इसे हम भार हिंता की आवस्ता करते हैं इसके अलावा दूसरे उधान के रूप में गूमते वे निर्देश तंत्र जैसे प्रत्वी परिष्टित निर्देश तंत्र में कोई वस्तु लें तो उस पर तंत्र के घुर्णन के कारण कॉरियलिस बल ये तथा केंद्रिय बल लगते वे परतित होते हैं ये बल वास तिक नहीं होते बल के निर्देश तंत्र के घुर्णन गती के कारण लगते वे परतित होते हैं अता ये भी आवासी बल होते हैं